नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच हुआ वर्ल्ड कप में। इंडिया हार गई, ऑस्ट्रेलिया जीत गई। खेल है, चलता रहता है। अगर आप क्रिकेट के फ़ैन हैं तो भी ये पूरी वीडियो देखिए, और अगर आप क्रिकेट के फ़ैन नहीं हैं तो भी पूरी वीडियो देखिए। अगर आप ये पूरी वीडियो देखते हैं, यकीन मानिए कि आपकी लाइफ चेंज हो सकती है। ये वीडियो लाइफ चेंजिंग है, मामूली वीडियो नहीं है, राइट? तो चलिए शुरू करते हैं। Things to learn from India Australia final World Cup match. जो फाइनल वर्ल्ड कप मैच हुआ है, इससे हम क्या सीख सकते हैं? देखिए, दुनिया में सीखना और आगे बढ़ना यही है सही तरीका, बाकी सब बकवास है। ठीक है, तो नंबर वन, भैया क्रिकेट एक खेल है। अब कहोगे यार ये कौन सी बड़ी बात बता दी आपने, ये तो कोई बहुत बड़ा तीर नहीं मार दिया। हाँ, मार नहीं दिया, बट आपको ध्यान रहना चाहिए कि क्रिकेट एक खेल है और भारत देश में बहुत सारे खेल हैं। हॉकी भी है, बैडमिंटन भी है, कुश्ती भी है, तमाम दुनिया के खेल हैं भैया। एक क्रिकेट के पीछे काहे पागल होते रहते हो, है ना? हमारे कोई इष्ट देव ने थोड़ी कहा है कि क्रिकेट के पीछे पागल हो जाओ। और भी खेल हैं, उनको भी आप अप्रिशिएट कर सकते हो, और सिर्फ अप्रिशिएट करो, पागल मत हो जाओ उनके पीछे। खेल है भैया, खेल। पता नहीं कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं कि क्रिकेट एक इमोशन है। क्यों है ज़रा इमोशन, इसका जवाब दे दीजिए कमेंट में, क्यों है इमोशन बताइए, है ना? क्रिकेट क्या कर देता है? इंडिया पाकिस्तान की एकता बढ़ा दी क्रिकेट ने, कौन सा इमोशन कर दिया? ठीक, कोई इमोशन इमोशन नहीं है, मेरा ऐसा मानना है। और अगर आपको लगता है तो कमेंट करके बताइए। बुरा मत मानिए my dear friend, बुरा मानना एक वीकनेस है। जो लोग बुरा मानते हैं मैं उनको कमजोर मानता हूं। आपको बुरा नहीं मानना, अपनी बात कहनी है। और आपको लग रहा है कि कोई कोई आदमी आपकी बात को नहीं समझ रहा है, आप उसके साथ फिट नहीं बैठ रहे हो, तो दूरी बना लो, it's okay, ये भी ठीक है, कोई बुराई वाली बात नहीं है। बट बुरा मत मानो। बुरा मानने का मतलब है कि अपने आप को नुकसान मत पहुंचाओ। जब आप बुरा मानते हो तो खुद को नुकसान पहुंचा लेते हो। एक आदमी ने टीवी फोड़ दी, क्रिकेट मैच हार गई इंडिया तो टीवी फोड़ दी, ऐसे थोड़ी होता भाई, ऐसे मत करो, ओके। आगे, इंडिया मैच हार गई, प्लेयर्स पैसे कमा रहे हैं आज भी, सारे प्लेयर्स लगभग कंटिन्यू करेंगे पैसे कमाना, थोड़ा बहुत पेमेंट कम हो जाएगा बट ज्यादातर प्लेयर्स पेमेंट कमाना कंटिन्यू रखेंगे। आईपीएल आ रहा है, प्लेयर्स को कोई फर्क नहीं पड़ता आप पैसे कमा रहे हो कि नहीं कमा रहे हो।
वो तो कमला पसंद, शिखर और पान बहार इनके एडवर्टीजमेंट करते रहेंगे, क्रिकेट खेलते रहेंगे, पैसे कमाते रहेंगे। आपने कितने पैसे कमाए भाई? कितने पैसे कमाए आपने? अपना टाइम खर्च किया, अपनी टीवी फोड़ दी, स्टेडियम में गए, पैसे खर्च किए और मूड ऑफ करके आ गए। मूड ऑफ क्रिकेटर्स का भी हुआ, बट बनता है उनका तो, वो मैच आ रहे थे यार, बाद में खुश हो जाएंगे दो दिन तीन दो तीन दिन बाद, चार दिन बाद, सब भूल जाते हैं यार एक बात को। इसमें इतना ज़्यादा गंभीर होने की कोई बात नहीं है, राइट। प्लेयर्स प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट करते हैं, पैसे कमाते हैं, शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं, रेस्टोरेंट्स खोलते हैं और भी बहुत कुछ करते हैं। क्या आप कर रहे हो ऐसा? क्या आप भी अपनी प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट कर रहे हो? क्या आप भी अपने पैसे को ग्रो कर रहे हो? क्या आप प्लेयर्स से सीख रहे हो? इन्हीं क्रिकेट प्लेयर्स से जिनके लिए आप पागल हो जाते हो, क्या इनसे आप सीख रहे हो ये चीज़ें? वो क्रिकेट खेल रहे हैं, अपने काम को पूरे तन मन धन से कर रहे हैं, प्रोफेशनली कर रहे हैं। क्या आप अपना काम तन मन धन से करते हैं? बड़ा सवाल है ये। वो तो करते हैं, क्या आप करते हैं? नहीं, वो तन मन धन से काम करने के लिए पैदा हुए हैं और हम उन्हें सपोर्ट करने के लिए पैदा हुए नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वो तो फिर फायदा उठा लिया जाता है कि हाँ ये लोग कुछ नहीं कर रहे हैं तो चलो टिकट ले लो, इनसे पैसे ही कमा लो, राइट। जो प्लेयर्स होते हैं खुद को मेंटेन करते हैं, फिट रहते हैं, तंदुरुस्त रहते हैं। आप रहते हैं? हम तो काउच पोटैटो, सोफे पर बैठ के पॉपकॉर्न्स खा के, दुनिया भर का खा खा के उनको देख देख के मोटे और हो रहे हैं। टीवी चल रही है, पैसा waste, energy waste, time waste. सोफे पर हम बैठे हैं, बॉडी वेस्ट, फुल्ली वेस्ट। और वो लोग फिट हैं वहां पे, वो लोग अपना काम कर रहे हैं, फेल हो रहे हैं, पास हो रहे हैं, वो चलता है। काम करने वाले फेल पास होते हैं, जो कुछ कर ही नहीं रहा वो कहां से फेल होगा, राइट। क्या आप मेंटेन करते हैं अपने आप को? नोट्स बना लो भैया। प्लेयर्स जो होते हैं रेगुलर कोचिंग लेते हैं, उनके पास कोच होता है, बॉलिंग कोच, बैटिंग कोच, फलाना coach, fitness coach, mental stress coach, तमाम दुनिया के कोच होते हैं क्रिकेट टीम के पास। गूगल कर लेना, how many coaches, how many mentors, counsellors are there with the cricket team. बहुत सारे होते हैं। हर तरीके से टीम की हेल्थ को, mental health, physical health, dietary, फलाना ढमकाना, हर चीज को मैनेज करने के लिए कोच, ट्रेनर्स, इंप्रूवमेंट प्रोग्राम्स होते हैं। तो क्या आप रेगुलरली ट्रेनिंग लेते हैं? क्या आप रेगुलर कोचिंग लेते हैं? क्या आप अपने आप को इंप्रूव करते हो? अपने आप से सवाल पूछो और उसका जवाब दो यस और नो में। ये वीडियो आपका बाद में स्कोर बताएगी। अभी तक पांच क्वेश्चन पूछ चुका हूं आपसे। Do you appreciate them? बाकी खेलों को यस और नो में जवाब दीजिए। यस के आंसर दस, नो के आंसर जीरो।
दूसरा पॉइंट, खिलाड़ी पैसे कमाते हैं, आप कमाते हो, you are not, yes और नो, नो तो जीरो, यस तो टेन मार्क्स। क्या आप इन्वेस्ट करते हो? दस नंबर, नहीं करते हो जीरो। क्या आप मेंटेन करते हो? दस नंबर, नहीं करते हो जीरो। ये आपके लिए मैंने असेसमेंट बनाया है, अपना टेस्ट खुद लो, मुझे मत भेजो। चीयर करने से, मैंने कल बहुत सारे फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर बहुत सारे मैसेज देखे, चीयर करो, इंडिया की टीम को सपोर्ट करो, सपोर्ट करो। भाई साहब, इंडिया की सपोर्ट, इंडिया को सपोर्ट हम कर रहे थे, राइट, कर रहे थे सपोर्ट, करोड़ों लोग सपोर्ट कर रहे थे इंडिया को। पचास साठ हजार लोग स्टेडियम के बाहर थे, एक लाख दस हजार लोग स्टेडियम के अंदर थे और सब लोग सपोर्ट कर रहे थे इंडिया को। और बार बार वो मीटर भी आ रहा था कि शोर मीटर 126 डेसिबल, शोर मीटर भी आ रहा था। और विराट कोहली ऐसे ऐसे करके उत्साह बढ़ा रहे थे सबका। But my dear friends, cheering से कुछ नहीं होता, चीयरिंग से कुछ नहीं होता अगर परफॉर्मेंस देने वाले में दम ना हो तो। ऑस्ट्रेलिया की टीम में परफॉर्मेंस देने का दम था, उसने परफॉर्मेंस दी। एक लाख पैंतालीस हजार लोग अंदर और बाहर स्टेडियम के इंडिया को चीयर कर रहे थे। ऑस्ट्रेलिया को चीयर करने के लिए बस स्टाफ था उनका, और फिर भी ऑस्ट्रेलिया जीता। चीयरिंग से कुछ भी नहीं होता, यह ऑस्ट्रेलिया ने हमें कई बार बता दिया। बहुत सी सिचुएशन में पता चल जाता है कि चीयरिंग से कुछ नहीं होता। भीड़ में तो भेड़ चलती हैं, शेर अकेले ही चलते हैं। चीयरिंग से कुछ नहीं होता, नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, चीयरिंग से कुछ नहीं होता। दूसरों की प्रशंसा पाना छोड़ दो, अपने मंजिल खुद बनाओ, दिक्कतें सहते हुए आगे बढ़ो। ज्यादा भीड़ से जीत नहीं मिलती। बहुत सारे नेता हैं, भीड़ जुटा लेते हैं, जीतते नहीं। जिसके अंदर दम होता है, टैलेंट होता है, पावर होता है, वह जीतता है। अगर आपको जीतना है अपने जीवन में, खुद को मजबूत बनाइए। सरकार से भीख नहीं मिली, पिताजी ने हमें कुछ नहीं दिया, हमारा माहौल अच्छा नहीं था, फलाना ही नहीं था, ढिकाना नहीं था, ये सब बकवास है। खुद को बनाओ, आज से बनाना शुरू करो, थोड़ा थोड़ा बनाओ, एक हफ्ते में काफ़ी बन जाओगे, एक महीने में और बन जाओगे, एक साल में और बन जाओगे, तीन साल में तो पूरा मतलब सिस्टम बदल जाएगा तुम्हारा, पूरा सिस्टम बदल जाएगा तीन साल में। बदलने को तैयार हो, दस नंबर दो, नहीं हो तो जीरो। कल के मैच से हमें पता चला कि टीम कमजोर है। जब आपको कोई मूवी रिलीज होती है, मूवी भी भारत में ही बनती है, भारत की इंडस्ट्री बनाती है, उसके पीछे भी एम्प्लॉयमेंट है, उसके पीछे भी डायरेक्टर है, प्रोड्यूसर है, वहां भी मेहनत लगती है। क्रिकेट और मूवी में कोई खास फर्क नहीं है। क्रिकेट भी एक कला है, स्पोर्ट्स है, मूवी भी एक कला है। जब एक मूवी अच्छी नहीं लगती है आपको तो आप खुल के कह देते हैं ये मूवी अच्छी नहीं थी।
कल टीम कमजोर थी, हद से ज्यादा कमजोर थी, एक्चुअली डिसअपॉइंटिंगली कमजोर थी। वर्ल्ड कप का मैच था, ना तो बैटिंग में दम था, ना बॉलिंग में दम था, ना फील्डिंग में दम था। देखने में भी दुख हो रहा था, पर हम देख रहे थे क्योंकि हम शायद एंटरटेनमेंट के लिए देख रहे थे, सीखने के लिए भी देख रहे थे, समझने के लिए भी देख रहे थे। और शायद वो थोड़ा सा जो इमोशन था कि वर्ल्ड कप एक स्पोर्ट में आए, वो भी था। सबका होना चाहिए, सारे खेलों में होना चाहिए, सारे खेलों को करना चाहिए, एक को नहीं। कल टीम कमजोर थी, ऑस्ट्रेलिया की टीम धाकड़, उनकी फील्डिंग में वो फुर्ती थी, फुर्ती। विराट कोहली ने कैच छोड़ दिया, एक बॉल उसके बगल से निकल गई, देख रहा है भाई, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट देख रहा है, पानी महंगा पीता है, सब कुछ ठीक है, महान खिलाड़ी है, बट गलती गलती होती है। मैं लाख अच्छाइयाँ कर लूँ, अगर मैं गलती करूंगा तो मेरी गलती की सजा कोर्ट देगा। वो जो बॉल निकल गई उसके पास से पहला चौका, शर्मनाक था वो। और कई बार देखा हमने विराट कोहली की जो बॉडी लैंग्वेज थी ना, वो ये बताती थी कि वो पहले से ही हार स्वीकार कर रखे हैं। महेंद्र सिंह धोनी को कहा जाता था कि मैच हारते हुए मैच को जिताते थे। मैं रोहित शर्मा को ज़्यादा नहीं देखा, कभी नहीं देखा, मैंने कल का ही मैच देखा, बट कल के मैच में रोहित शर्मा की बॉडी लैंग्वेज हारी हुई थी। मैच के दसवें ओवर से पहले से ही Rohit Sharma the captain of India की बॉडी लैंग्वेज हारी हुई थी, पहले ही मन में हार घर कर गई थी। ये बॉडी लैंग्वेज से पता चलता है। तो अगर आपके दिमाग में हार बैठ जाए तो आप जीत नहीं सकते। एक बॉक्सर थे मोहम्मद अली, जब वो रिंग में उतरते थे उससे पहले माइंड में जीत को बिठा के उतरते थे, जीत को बिठा के उतरते थे। कल इंडिया की टीम मानसिक रूप से हारी हुई थी, फुर्ती नहीं दिख रही थी गेम में, वो दिख नहीं रहा था जो दिखना चाहिए था। तो अगर आपको गेम जीतना है तो गेम के पहलुओं को समझना पड़ेगा। मैं क्रिकेट की बात नहीं कर रहा हूं, आपका जो भी गेम है, लाइफ का गेम, अगर आप टीचर हैं, इस आप एडवोकेट हैं, आप बिजनेस ओनर हैं, आप स्टूडेंट हैं, हर पहलू को समझिए, अलग-अलग समझिए, उनको मजबूत कीजिए, मेहनत कीजिए, बहकाइए मत अपने आप को। जिस सब्जेक्ट में कमज़ोर हैं एक्स्ट्रा टाइम दीजिए, एक्स्ट्रा मेहनत कीजिए, अपने आप को मजबूत बनाइए।
सेल्स में कमज़ोर हैं, सेल्स में मजबूत बनाइए। क्लाइंट्स से मिलने में कमज़ोर हैं, क्लाइंट से मिलने में मजबूत बनाइए। प्रेजेंटेशन देने में कमज़ोर हैं, प्रेजेंटेशन के पीछे पड़ जाओ। जिस चीज़ में कमज़ोर हो उस पर एक्स्ट्रा टाइम लगा दो, उसमें मजबूत हो जाओ। आप हर चीज़ में मजबूत हो सकते हो। कल इंडिया की टीम मजबूत नहीं थी, काफ़ी दुख के साथ कहना पड़ रहा है, बट ये सच है। बट आपको ये पूरी चीज़ें सीखनी और समझनी है। प्यार किससे करना है मैं आपको ये बताता हूँ। बहुत से लोग इंडिया टीम से बहुत प्यार करते हैं, शाहरुख खान से बहुत प्यार करते हैं, ऋतिक रोशन से बहुत प्यार करते हैं, कोई किसी से करता है, कोई किसी से करता है। फैन हैं हम आपके, माय डियर फैंस। आपका किसको, किसका फैन बनना है, आपको किससे प्यार करना है ये जरा देख लो। सबसे पहले खुद का फैन बनो। क्या खुद को पसंद करते हो? खुद को पसंद नहीं करते हो तो बदलाव करो माय डियर फ्रेंड, क्योंकि सबसे पहले खुद को पसंद करो, और नहीं करते हो तो ऐसा कुछ करो कि करने लगो। दूसरा नंबर फैमिली। अगर खुद की सेवा नहीं कर सकते तो परिवार की तो कर ही नहीं सकते आप। तो पहले खुद को पसंद करो, खुद की सेवा करो, फिर परिवार की सेवा करो, उसके बाद अपने काम की सेवा करो। अब कुछ लोग ज्ञानी कहेंगे समाज और देश का क्या होगा। माय डियर फ्रेंड, अगर आप खुद की और परिवार की सेवा कर लेंगे तो आप और आपके बहुत सारे जैसे परिवारों से ही तो देश बनता है। आपका परिवार खुशहाल और आपने आपके जैसे ही करोड़ों लोग हो गए तो देश खुशहाल। आपसे और आपके परिवार से ही तो देश बनता है। तो अपनी सेवा कीजिए, अपने परिवार की और अपने काम की, ईमानदारी से कीजिए अपना काम, पूरा देश तरक्की करेगा, कोई टेंशन नहीं होगी, आप खुश रहेंगे। अपनी सेवा, अपने परिवार की सेवा और अपने काम की सेवा, फिर जीवन में कोई दिक्कत आपको आएगी नहीं। अगर आप डिजिटल स्किल्स सीखना चाहते हैं, डिजिटल मार्केटिंग स्किल्स, तो आप करियर बिल्डिंग स्कूल से जुड़ सकते हैं, जहां पर मैं आपको पूरे तन मन धन से डिजिटल मार्केटिंग सिखाता हूं, सेल्स सिखाता हूं, माइंडसेट सिखाता हूं, और जैसा मैं हूं वो मैं आपको इस वीडियो में दिख रहा हूं कि मैं कैसा हूं, राइट। तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को, और मैं मिलता हूं आपसे लाइव क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।